नमस्कार मैं हूँ आचल सिंग और आपका स्वागत हमारे चैनल पर तो आज दिल्ली से बड़ी खबर है दिल्ली में ग्रिह मंत्री अमिश्चा LNJP होस्पिटल पहुचे और वहां का उन्होंने जाय जा लिया तो जिस तरीके से इंडिया टीवी ने LNJP के स्थिति और अर्विंद केजरी वाल को जो काम करना चाहिए था अब वो ग्रिह मंत्री अमिश्चा कर रहे हैं तो दिल्ली के LNJP होस्पिटल में अमिश्चा पहुचे और वहां का उन्होंने जाय जा लिया साथ में इससे पहले उन्होंने सर्वदलिये बैठक बुलाई थी 36 घंटे से ग्रिह मंत्री अमिश्चा दिल्ली पर नजर बनाये हुए है और जिस तरीके से दिल्ली के इस्तिती भयानक बनी हुई थी आब उन्होंने भरोशा दिया है कि जल्द ही दिल्ली के सिती में सुधार होगा और किसी को भी दरने के जरूरत नहीं है क्योंकि अब कमा सब्सक्राइब तक कि की मांग की थी और ग्रह मंत्री ने इसको शुईकार कर लिया तो आज दिल्ली के राजधानी दिल्ली में करोना के बेहतासा बढ़ रहे मामलों से निपटने को लेकर सर्ब दलिये बैठक हुई ग्रह मंत्री अमिश्चा की ये अध्यक्षता में ये बैठक हुए और इसमें प प्रिंसिपल सेकेटरी हेल्थ भी शामिल हुए और इसके बारे में आदेश कुमार गुपता ने जानकारी दी की सर्ब दलिये बैठक हुई उसमें आदेश कुमार गुपता ने क्या कहूँ उन्हेंने ट्विट करते हुए लिखा कि आज मानिये ग्रियमंत्री जी द्वारा बुलाई गई और वहीं आपको बता दे कि पॉल कमिटी जो गठित की गई है वो दो दिन में इन जो करोना टेस्टिंग के चार्ज है इसको लेकर दो दिन में अपनी रिपोर्ट सौपेगी औ और वही पर ग्रियमंत्री अमिशा ने भी ट्विट करते हुए कहा कि दिली के राजनीतिक दलों के साथ दिली में करोना संक्रमट के संदर्म में बैठक की इस समय सभी दल राजनीतिक दोईश भुला कर प्रधान मंत्री मोधी जी के निर्थुत में दिली की जंता के हितों क के लिए काम करें सभी दलू की एक जुटता से जंता में विश्वास बढ़ेगा और कुरोना के विरुध लड़ाई को बल मिलेगा और वही पर आपको बता दे कि ग्रेह मंत्री अमिर्शा ने जिस तरीके से अपने हाथों में कमान ली और अब दिल्ली के स्थिती में सुधार होने की संभावना है और यह बहुत बड़ी राहत की खबर है दिल्ली वासियों के लिए और वही पर केजरीवाल के सबसे बड़ी नाकामी है केजरीवाल जिस तरीके से राजनीती कर रहे थे इस वक्त तीन महीने से जादा का समय हो गया अगर व्यवस्ता की बात करें तो के दिल्ली में 30,000 बेड़ों के जो दावा कर रहे थे अरविन केजरीवाल वह आज जिस तरीके से फिर और नाकाम नजर आ रहे हैं किन सरकार ने अपने हाथों में कमान लेकर अब दिल्ली के स्थिती को सुधारने का पूरा संकल्प ले लिया है केजरीवाल पूरी तरीके से दिल्ले में नाकाम है और वहीं बात करें संजे सिंग और मनिश शिशोदिया कि तो जिस तरीके से बाते करते हैं संजे सिंग दावा करते हैं कि 15,000 रोजाना हो रहे हैं लेकिन जो हकीकत सामने आई हैं वह आप सब को पताए कि 5000 टेस्ट हो रहे थे और सुप्रिम कोर्ट ने कहा है कि 18,000 तक से टेस्टिंग बढ़ाई जाएगी यानि कि प्रत दिन 18,000 टेस्टिंग की जाएगी और जिस तरीके से ग्राउंड पर जाकर जो स्थिती है उसका जाई-जा ले रहे हैं तो इससे यह देखा जा सकता है कि अरवन केजरिवाल जो एडवर्टाइजमेंट मे में बिजी हैं वो बैट कर कैमरे के सामने सिर्फ और सिर्फ टीवी चैनल और अख़बारों में नजर आ रहे हैं दूसरी तरफ ग्रिया मंत्रिया मिश्रा ग्राउंड पर नजर आ रहे हैं तो यह देखने वाली बात होगी कि दिल्ली का मालिक जो अपने आपको कहते थे कि ह हम दिल्ली के मालिक हैं लेकिन दूसरी तरफ अगर कोई संकट आता है दिल्ली की जनता पर तो अर्विन केज्रिवाल हाथ खड़े कर देते हैं मनिशिशोदिया कहते हैं कि LG ने जो हमारा फैसला बढ़ला जो तुगलकी फर्मान अर्विन केज्रिवाल ने दिया था उसको LG पतो हैं कि मनिश शुदिया ने बयान दिया विवस्था ना कर पाने और नाकामी चूपाने के लिए कि हमें बहुत बढ़ा भार सोब दिया और हमसे यहू नहीं रहा इसे पहले मनिश शुद्याने संजे जिंग आमाध्मी पार्टी के जितने भी वरिष्ट लीडर हैं सब् ग्रिया मंत्रिया मिश्रा के एंटरी हुई है और दिल्ली के स्थितिय में सुधार आ रहा है तो अर्विंद केजरिवाल जो लगातार धावे कर रहे थे स्वास्त के जो अगर इंदोंने चुनाव लड़ा था वो भी इनोंने कहा था कि स्वास्त विवस्ता है हमने बहुत राजनिती कर रहे हो और यहां पर कॉंग्रिस जिनोंने चुनाव में उन्हें बैक सपोर्ट किया था आज वो आरोप केजरिवाल पर लगा रही है क्योंकि उसको पता है कि आज जनता देख रही है और जनता सवाल उठा रही अर्विंद केजरिवाल पर आम आदमी पार्ट खड़े कर दिया है तो ग्राउंड पर आर्विंद केजरिवाल को जाकर जाइजा लेना चाहिए था उनको काम करना चाहिए था लेकिन उन्हें नहीं किया इससे पहले एक तस्वीर थी और तस्वीर खिचवाने के लिए उन्हें नया कुर्ता रागो चड़्दा ने निकाल राहित्राई कर रही है अस्पतालों में जगा नहीं है सुप्रिम कोट ने भी फटकार लगा दी है कि जिस तरीके से दिल्ली में आस इस्तिती है जानुरों से भी बत्तर हो गए है दिल्ली के जो मरीज हैं वो जानुरों से बत्तर भी उनकी स्तिती हो गई कहीं पर कूड़े से शोनिकल रहे हैं कही पर गटर में पड़े मिल रहे हैं और दूसरी तरफ बेड ऐसे मरीजों से भरे पड़े हैं लेकिन वहां पर डॉक्टरों की भारी कमी है केजरी वाल एडवर्टाइजमेंट करने के लिए पैसा खर्च करते हैं लेकिन सेलरी देने के लिए उनके पास पैसा नहीं है जिस तरीके से अर्विन केजरी वाल एक टाइम से तरह दो पैसा गया हो जो फ्री की बिल लोगों के आ रहे थे वो दिखाया जा रहा था कि किस तरीके से कॉमर्शियल जो जिनकी शौप थी शौप बंद पड़ी है उसके बाद भी हजारो हजारो का लाखो लाखो का बिल लोगों के पास आ रहा था तो ये बहुत बड़ा ब्रश्टा चार दिल्ली में फैला हु कि अरविन केजरीवाल कर रहे थे एक तरीके से घूस देकर उन्होंने चुनाव जीता था ये कहना गलत नहीं होगा क्योंकि उन्होंने बस बिजली पानी फ्री का जो लोफ देकर जंता के वोट लिये थे वो सिर्फ और सिर्फ चलावा था आज जो सित्थी दिली में है वो मुद्दे पर कॉंग्रेस मौन समर्थन आम आदमी पार्टी को करती थी लेकिन अब जब जनता देश की इस तरीके से मांग कर रहे कि अर्विंद केजरिवाल को हटा कर यहां पर राष्ट पती शासन लगाया जाए यहां तक कि यह भी लोगों का कहना है कि अर्विंद केजरिवाल से अगर कोई बेटर काम कर सकता है तो वो है योगी आदितनात और दिली में भी बीजेपी की सरकार आनी चाहिए क्योंकि हमने देखा है कि उतर प्रदेश में किस तरीके से विवस्ता है यह देखने वाली बात है कि एक जगाँ पर तीन तीन पार्टिया होकर भी संभाल नहीं पा रही है और दूसरी जगाँ पर जो अपने आपको दिली का बेटा कहते थे जो अपने आपको यह कहते थे कि हम दिली के भलाई के लिए आए हैं वो आज try try कर रही है लेकिन अरविन केजरिवाल के कानों तक जू नहीं रेखती वो सिर्फ और सिर्फ बैट कर एसी रूम में और PRESS CONFERENCE कर रहे हैं अख़बारों में वो विग्यापन दे कर सिर्फ और सिर्फ एक तरीके की ऐसी राजनिती कर रहे हैं कि हम दिखेंगे प्रवासी मजदूरों के साथ जो उन्होंने किया वो पूरे देश ने देखा कि किस तरीके से DTC की बस लाकर आनन विहार पर उन्हों लोगों को छोड़ दिया और जिसके बाद उनको यहां से जाने पर मजबूर किया गया उसके बाद उन्होंने कई ऐसे तुगलकी फर्मान की एक तरफ उन्होंने कह दिया कि दिल्ली में सिर्फ और सिर्फ दिल्ली वासियों का ही इलाज होगा बर्डर को सील कर दिया जाएगा और अपनी नाकामी चुपाते रहे कभी डॉक्टरों पर सवाल उठाए कभी केंसरकार पर सवाल उठाए यह कहते थे कि बीजेपी यानि की केंसरकार मोधी सरकार दिल्ली वालों के साथ अच्छा ब्यभार नहीं कर रहें लेकिन आज अगर कोई अच्छा काम कर रहा है तो वह मोधी सरकार है और आज ग्रिह मंत्री अमिशा दिल्ली की भलाई के लिए करके जरूर बताएं अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें ताकि आपको हर अपडेट मिलती रहें